ठीन्ष आजकी वि데्टियो मा माम भी बात परहँए ठीन्ष। का हिंदी होता काल यह एक्षकली यह ठीले ठीन्ष। टीन पर्ड़कार के होते हैं पर्जस पॉचेंट परतिय क्लमें साथ भाग होता है तो सबसे पहले जो इंडिफिनिट एंस होता है इंडिफिनिट में ऐसे वाक्य आते हैं जिसका कि समय निर्धारित नहीं होता है कि था कर देदी यह औसमय निर्दारित नहीं होता है और अपक्राइब के सुटनियूस में ऐसे वाक्षा आते हैं जिसमें कउम चलदा इसका भी मन निर्दारित नहीं होता कब तो कब reyendo को जाता हूँ मोग जाते हैं जिसका की ठाइम निर्दारित नहीं होता तो time का कोई पता नहीं चलना जैसे वह आती है वह कब आती है time का कोई पता नहीं चलना continuous में काम जारी है जैसे मैं जारा हूँ जाने का कम जारी है लेकिन इसमें time का कोई time निर्धारित नहीं है और perfect में ऐसे वाकिया आते हैं जिसमें की काम पूरा हो चुका है एक भाग इसका perfect रहता है और दूसरा भाग इसका continuous का रहता है पहला काम पूरा हो भी चुका है perfect continuous में ऐसे वाकियाते हैं काम पूरा हो भी चुका और जारी भी है इसके लावा हम लोग टेंस जो होते हैं तीन परकार के होते हैं present टेंस फिर आप present टेंस को के चार भाग होते हैं present indefinite फिर present continuous, फिर present perfect continuous, उसी तरह फिर past tense, past tense के भी चार भाग होते हैं, past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect continuous, उसी तरह फिर future tense, future tense के भी चार भाग होते हैं, future indefinite future continuous future perfect future perfect continuous इसके अलावा तो कोई भी टेंस नहीं होता है बस आगे का वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि टेंस का एक एक ग्रूप एक भाग को इसके बाड़े में डिटेल्स में पढ़ेंगे जैसे परजेंद इन डिफनिट का पहला बाग है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे टोटल टेंस आपका हो गया 4 x 3 बराबर 12 टेंस हो गया टोटल आपका यह 12 किलास होगा हमारा थैंक्स पॉर बाचिंग मैं वीडियो